कि दोस्तों आपको साजन का नमस्कार आपका हमारे चैनल हमारी दुनिया में स्वागत है दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि बन जाये आपकी भी बात तो जुड़े रहे हमारे चैनल हमारी दुनिया में हमारे साथ दोस्तों आज हम बात करेंगे पैसों के बारे में वो पै सभी लोग जाने क्या-क्या करते हैं, जाने कहां-कहां भटकते हैं, गाउं से दूर, घर से दूर, परिवार से दूर, दोस्तों, पैसों को पास लाने के लिए हम और आप जाने कितनों से दूर चले जाते हैं, मा-बाप, भाई-बहन, पत्नी, बच्चे और नात रिष्टेदार, मगर हमें आप एक बात बताओ, क्या इतनी सारी खुर्वानिया देने के बाद भी, इतने सारे लोगों से दूर होने के बाद भी, क्या ये पैसा हमारे पास रहता है, या हम जितना चाहते हैं, उतना हमें मिल पाता है, मेरे खयाल से आपका और आपके साथ साथ, सभी लोगों का जवाब नहीं ही होगा, क्योंकि पैसा वो बला है, जो चाहे हमारे पास, जितना भी क्यों नहों कम ही लगता है, क्योंकि अगर हमारे पास पैसा बढ़ता है, तो हमारी इच्छाएं भी अपने आप बढ़ने लगती हैं, और कभी कभी इच्छाएं तो बढ़ती हैं, मगर पैसा नहीं बढ़ता, और हम मजबूर हो जाते हैं, मन मसोस कर रह जाते हैं, अपनी इच्छाएं दबा कर रह जाते हैं, एड़ेस्ट वाली लाइफ जीने लगते हैं, दोस्तों अखिर ऐसा कब तक चलेगा, कब तक हम आप और हमारे जैसे सभी लोग ऐसी जिन्दगी जीते रहेंगे, दोस्तों जितनी स्पीट से हमारे खर्चे और महंगाई बढ़ती है, उतनी स्पीट से हमारी इंकम नहीं बढ़ती, इस वज़े से हम गुजरते वक्त के साथ और भी तरह तरह की परिशानियों में घिरने और उलजने लगते हैं, इसलिए दोस्तों करो कुछ ऐसा कि पीछे आए पैसा, कहने का मतलब अपने आप में कुछ ऐसा बनो, खुद को ऐसा बनाओ कि लोग मुह मांगा पैसा दे, या आपके काम से खुश होकर, आपके हुणर से खुश होकर आपको खुद से पैसा देना शुरू करें, या अगर आप पहले से ही पैसे वाले हैं तो पैसा बनाने के लिए पैसे से पैसा कमाएं कहने का मतलब अपने पैसे को ऐसी जगह Invest करें कि आपका पैसा ही आपको पैसा लाकर दे दोस्तों इस तरह की कमाई को कहते हैं टेक्णिकल कमाई technical कमाई करने वाले लोग investor लोग के पास पैसा आता ही रहता है और वो उन्हीं पैसों को फिर से किसी और जगह invest करते हैं और उनकी income और double table होती जाती है यह तो थी पैसे से पैसा कमाने वालों की बात और अब जिन भाई लोगों के पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए इतनी इंकम नहीं है, उनकी बात करें तो भाई ऐसे लोग अगर चाहते हैं कि पैसा उनके पीछे आए, तो एक बात हमेशा ध्यान में रखें, कि हमारे हाथ पैर चला कर, कहीं छोटी मोटी नौकरी करके, अगर आप चाहेंगे कि पैसा आपके पीछे पीछे आए और आपकी लाइफ अच्छी और एशो आराम वाल हो जाए, तो भाई आप अब तक गलत रूट पर हैं, आपने रास्ता गलत चुना है, आपको नौकरी के रास्ते पर चल के कभी ऐसा सुख नहीं मिलने वाला, पैसा कभी आपके पीछे नहीं आएगा, उल्टा आपको पैसों के लिए दर बदर भटकना पड़ेगा, इतिहा आपको पैसों के आगे आना पड़ेगा, कहने का मतलब आपको अपनी क्वालिटी को बढ़ाना पड़ेगा, अपनी सोच को लॉजिकल और टेकनिकल बनाना पड़ेगा, और नौकरी वाले पैसे से हट कर कुछ अपना करना पड़ेगा, जिससे आपको उसका पूरा पूरा फायदा मिल सके, तो आपका ग्रोथ होगा, नौकरी में आप इसलिए आगे नहीं बढ़ पाएंगे, नहीं इंकम बना पाएंगे, कि काम आप करेंगे, उसका फायदा उसका पैसा आपका बॉस ले लेगा, या उसे ही मिलेगा, क्योंकि आप उसके पास नौकरी कर रहे हैं, एक लिमिटेट और फिक्स सैलरी पर मतलब मेहनत आपकी फायदा किसी और का, आपको इस नौकरी वाले चक रिव्यू से निकलना होगा, क्योंकि इसमें फसा हुआ इंसान न तो कभी तरक्की कर सकता है, न तो इंकम या पैसों की बढ़ोतरी कर सकता है आप चाहे लाख रुपए वाली नौकरी कर रहे हो, आपके पास पैसा नहीं टिकेगा, आपके पास पैसा तभी आएगा जब आप अपने लिए अपना कुछ करेंगे अब आप क्या करना चाहते हैं, आप क्या बहतर कर सकते हैं, ये फैसला आपका तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो देखने के बाद, इतना तो समझ में आ ही गया होगा कि लाइफ को खुबसूरत बनाने के लिए आपको क्या करना है तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही, आप से फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ दोस्तों, अगर आप हमारे रेगुलर वीवर हैं, और आपने हमारे चैनल हमारी दुनिया को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका लाख लाख धन्यवाद और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल हमारी दुनिया को सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो को एक लाइक कर दीजे और बेल आइकन को प्रेस करके आल पर क्लिक कर लिजे ताकि मेरी हर वीडियो की न्यू अपडेट आपको मिलती रहे दोस्तो अगर आप सोशल मीडिया यूजर हैं तो हमें आप ट्विटर, फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है दोस्तो अगर आपका कोई भी सवाल हो तो हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं मैं उस पर वीडियो बना कर आपके सवाल का जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा इसके अलावा जिन भाईयों को फिल्म संबंद्री जानकारी चाहिए जैसे सिंगिंग, एक्टिंग और राइटिंग से रिलेटेड तो वो भी हमें कमेंट में लिख कर बताएं मैं आपके उन सवालों का जवाब भी वीडियो के माध्यम से जरूर दूँगा सो फ्रेंड्स आप से चाहूंगा इजाजत तो चलते चलते एक बार फिर से साजन का नमस्कार थैंक्स अलोट टो वाच्स माई वीडियो